अपने जीवनकाल में गुरुजी ने देश विदेश की यात्राएं की और लोगों को ईश्वर का मार्ग दिखाया लोगों का मार्ग तर्शन करते हुए गुरुजी एक बार धनपुर नामक स्थान पर पहुँचे जो स्थान आज असाम में है वहां के लोग देवी कमाक्षी के पुजा करते थे उस स्थान पर उस समय कमरूप की रानी नूशाह का राज था नूशाह का संपून इतिहास हम साखी के माध्यम से सभी को बता चुके हैं अगर आपने भे नहीं देखी है तो दिस्क्रिप्शन में दी हुए लिंक को देखें जब नूशाह के सभी जादू गुरूजी के सामने विफल हो गए थे उसके पस्चाद वे गुरूजी की दूसरी महिला से एक बनी जब गुरूजी उस थान को छोड़ कर जा रहे थे तब नूशाह ने गुरूजी से उनकी कोई व्यादकार वस्तू मांगी जिसे वे गुरूजी की याद में हमेशा अपने साथ रख सके उसका में गुरूजी अपने साथ एक बर्चा यानी भाला जंगल की यात्राओं के लिए रखते थे उस बर्चे से गुरूजी ने जमीन पर वहाँ एक निशान बनाया बात में उस थान को खोद कर गुरूजी की इच्छा अनुसार एक तलाब बनाया गया वह बर्चा या भाला गुरूजी नूशा को उपार स्वरूप दे आये थे इस थान पर आज गुरूद्वारा बर्चा साहिब है जो की असाम में है आईए देखें असाम की यात्रा में क्या हुआ था ठाका की यात्रा के पस्चाद गुरूनानक देवजी और भाई मर्दाना एक बियापान जंगल में ठहरे भाई मर्दाना ने गुरूजी से कहा गुरूजी ठाका में कितना अच्छा था खाना पीना ईश्वर की पूजा करना सभी कुछ समय पर हो रहा था और एक्रफ ही है स्थान है यहां पर ना खाना है ना पीना है और ना कोई सोने की सही जगा जाने हम इस जंगल में क्यों आए है और अभी तक हमने यहां पर भोजन नहीं किया है मैं पास ही कोई शहर ढूंडता हूँ वहां जाकर भोजन का परभंद करकर आता हूँ गुरु जी बोले मर्दाना शहर मत जाओ, मेरे पास ही रहो रात हो गई, अगली सुभा भाई मर्दाना फिर गुरु जी से बोले गुरू जी बहुत भूख लगी है मैं शहर जाता हूँ और भोजन का परभंद करकर आता हूँ मर्दाना शहर मत जाओ मेरे पास ही रहो इसी तरह तीसरा दिन भी निकल गया अब भाई मर्दाना की भूख के मारे हालत खराब थी गुरू जी तीन दिनों से हमने खाना नहीं खाया है अब तो भूख के मारे जान निकली जा रही है मैं शहर जाता हूँ और शहर से बोजन का परभंद करकर आता हूँ आप बार बार जाने के लिए मना क्यों कर रहे हैं मैं जल्द ही लोटा हूँगा भाई मर्दाना को जित करते देख गुरू जी बोले ठीक है मर्दाना जाओ परंतु अपना विवेग वा उच्छाव कमद होने देना निर्भिग बने रहना यह सुनकर भाई मरदाना वहाँ से निकल गए रास्ते में चलते चलते भाई मर्दाना सोच रहे थे जहाना खाना है ना पीना, तीन दिन से कुछ नहीं खाया, ऐसे मैं ईश्वर का भजन कैसे करूँ, मरदाना तुम कैसा सोच रहे हो, याद करो तुम कल क्या गा रहे थे, मैंडक तलाब में रहता है, और फिर भी वह तलाब में कमल के रस को छोड़ कर कीचड को पीता है, दूस जा रहा हूँ, अपने से बात करते करते, भाई मरदाना शेहर में आ गए, भूख के मारे मेरे दिल बैठा जा रहा है, किसका दरवाजा खटकटाओं इस अज़जान शेहर में, कितना विजित शेहर है, सभी और ओड़ते ही ओड़ते हैं, खेतों में ओड़ते, दुकानों म मुझे घूर रही है, कोई भी ऐसी देयालू नहीं है, जो मुझे यह कहे, भोजन कर लो, सिर्फ मुझे घूरे जा रही है, सब पे देया करने वाले गुरू और मेरी साहिता करो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, क्या हो रहा है, सभी और गहरा सनाटा है, अरे यह कैसा महल है, जिसके सभी दर्वाजे बंद है अरे लगता है कोई उपर से मुझे देख रहा है शायद वो ये कहेगे कि ओ भले आदमी भोजन कर लो परन्तु उस ओरत ने एक शब भी नहीं कहा कैसे विचित लोग हैं एक शब भी नहीं कहा मैं आगे चलता हूँ अरे पर मेरे पाउं आगे क्यों नहीं बढ़ रहे हैं मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ परन्तु फिर भी मेरे पाउं आगे नहीं बढ़ रहे हैं लगता है भूख के मारे मेरे मेरे में शक्ती नहीं बची है नहीं नहीं मेरे में तो शक्ती अभी बहुत है पता नहीं क्या हो रहा है कि मैं अपने पाउं आगे नहीं बढ़ा पा रहा हूँ मरदाना मत भूलो गुरु जी ने क्या कहा था अपना चेतन बनाए रखना, हिम्मद से काम लेना पर इतनी भूख में मैं अपना चेतन कैसे बनाओ परन्तु गुरु भी तो भूखे है, वो तो अपना चेतन बनाए हुए तो मैं भी उनके आर्शिवास से अपना चेतन बनाए रख सकता हूँ इतनी में ही वहाँ एक दर्वाजा खुला, किसने खुला कुछ नहीं दिखाई दिया दर्वाजा खुलते ही एक बड़ा बरामदा दिखाई दिया तभी भाई मरदाना को दिखा, किसी ने एक सफेद चादर बिचाई पर किसने बिचाई, वह भी नहीं दिखाई दिया चादर के उपर भाई मरदाना को चावल से भरी एक थाली दिखाई थी भाई मर्दाना तुरंट अंदर गए जैसे ही वह जिस दर्वाजे से अंदर गए थे वह दर्वाजा बंद हो गया अब वहाँ चाबलों से भरी थाली नहीं थी तब ही भाई मर्दाना की नजर एक और गई मानव अंकाल को देखते ही भाई मर्दाना डर गए परन्तु गुरुजी का नाम जपने से उनके मन में शान्ती हुई अभी उन्हें थोड़ी शान्ती मिली ही थी कि उन्होंने दूसरी तरफ देखा वाई गुरु वाई गुरु वाई गुरु वाई गुरु अरे ये शेर खुले हैं या बंदे हुए हैं परंतु दोनों शेर खंबो से बंदे हुए थे भाई मर्दाना की घबराहाट कुछ कम ही हुई थी कि उनके पास से फुमकारते हुए दो कोब्रा निकले भाई मर्दाना की आँखे डर के मारे बंद हो गई थी जैसे ही भाई मर्दाना ने आखे गोली अब ना वहाँ कोई सर्ब था ना ही कोई शेर चावलों की ठाली फिर से मेज पर रखी हुई थी तब ही एक सुन्दर कन्या हाथ में पानी से भरा गिलास लेकर आई और मेज पर रख दिया दूसरी कन्या ने भाई मरदाना को बैटने के लिए कुरसी दी तीसरी कन्या दूद से भरा गिलास लेकर आई और मेज पर रख दिया किसी ने भी भाई मरदाना से बात नहीं की ऐसा मालूम हो रहा था मानो कटपुतली का खेल चल रहा है भाई मरदाना ने पीछे मुर कर देखा जो कंकाल लटक रहा था वे वहां से गायब था धर्वाजा बन था उन्होंने सभी और देखा परंदो वहां ऐसा कुछ नहीं था जिससे भय लगे सामने से चावलों की खुशबू आ रही थी वे सामने कुरसी पर बैठ गए उन्होंने गुरुजी का नाम लेकर भरबेट भूजन किया भूजन करने के पश्चाथ उन्होंने मन में कहा कैसा विचित्र शेहर है कोई बात नहीं करता इश्वर करे यह कोई जादू नहों ना ही मैं कोई सपना देख रहा हूं पता नहीं यह सब सच में हो रहा है यह सिर्फ भर्म है परंतू मेरी भूजन हो गई है और इसका मतलब यह भर्म नहीं है भूजन होने के पश्चाथ भाई मर्दाना को नीद आने लगी परंतू दूसरी तरफ उनका दिमाग वापस गुरुजी के पास जाने को कहने लगा उन्होंने वापस जाने के लिए पीछे देखा जहां से उन्होंने प्रवेश किया था परंतू वहां एक बलंग पड़ा था और उसके उपर सफेद चादर बिची हुई थी वह बलंग पर बैठ गए बैठते ही जाने क्या हुआ वह सोने के लिए लेट गए लेटते ही भाई मर्दाना को गहरी नीद आ गई परंतू थोड़ी देर में ही उन्हें दो काली बिलियां दिखाई दी जो कि उन्हें घूर रही थी गबराट के मारे उनकी नीन खुल गई और वहां कुछ नहीं था वहां एक बड़ा कमरा था जो की बहुत सुन्दर लग रहा था नीचे लाल कालीन बिचा था भाई मर्दाना का पलंग सोने का हो गया था भे तुरंद उटकर बैठ गए और इधर उदर देखने लगे लोग कितनी शानु शोकत और अराम से रहते हैं इश्वर ने उनके लिए सभी कुछ कितना अराम दायक बनाया है अरे ये मुबतियां क्यों जल रही है जब मैं यहां आया था तो तो दिन था क्या बरात हो गई है मैं क्या करो मां वापस जाने का रास्ता कैसे डूंड़ो वाही गुरू मुझे रास्ता दिखाओ वह तुरन दर्वाजे की और गई परन्तु तभी वहाँ एक बेहाधी खुबसूरत आरत अपने घुटनों के बल बैठ गई और बोली बोलो मेरे लिए क्या देश है मुझे भार जाने का रास्ता दिखाओ कहा जाओगे मुझे जंगल में जाना है जंगल में क्या है वहाँ मेरे गुरूर है अगर वो भी यहाँ आ जाये तो हाँ वो यहाँ आ जायेंगे क्योंकि मुझे बहुत देर हो चुकी है मेरी गलती थी कि उनके मना करने के पावजूद भी मैं यहां आया हूँ मुझे वो माफ कर देंगे वो बहुत द्यालू है मुझे शमा कर देंगे वह जरूर आएंगे क्या मेरे गुरूर यहां आचुके है अभी दलक वो नहीं आये है परन्तु वो यहां तुम्हें लेने नहीं आएंगे अगर वो यहां आए तो वो भी यहां के होके रह जाएंगे तुम मच्चा बाहर गना अधेरा है सभी और खतरनाग चंगली जानवर है अगर तुम्हें जाना ही है तो कल चले जाना कम से कम आज रात तुम यहां अराम करो कौन हो तुम्ह मैं मुरीद हूँ कभी मैं एक गानी थी पर जब से मैं यहां के एशो अराम में आई उसी समय से यहां की होकर रह गई यहां पर तुम इतना एशो अराम पाओगे तुम सोच भी नहीं सकते उस लड़की में जाने कैसा समोहन था कि भाई मरदाना भी उस लड़की की बातों में आ गए भाई मरदाना को वश में करने के लिए वह लड़की उन्हें और समझाने लगी तलवंटी से डाका पैदल चलकर आये भ्यमकर दूप में चले, बारश में चले दिन राल बिना ठके, भूके प्यासे चले क्या तुम ठके नहीं यह सोचकर भाई मरदाना का दिल काप गया उनकी आखों में आसू थे, उनका मन कह रहा था अगर इतने महीनों की ठकान के पच्चात मुझे अराम मिल रहा है तो क्या बुरा है, मैं समझता हूँ हम एश्वर के संदेश वाहक है परंतु हम संदेश भी तो तभी जे पाएंगे जब हमारे शरीर तंदुरूस्त होगा आज रात यहां अराम कर लेता हूँ कल गुरूजी के पास चला जाओंगा परंतु अगर मैं आज रात यहां रूख जाता हूँ तो कोई मुझे परिशान तो नहीं करेगा जब मैं यहां आया था तो मुझे काफी तकलीफों का सामना करना पड़ा था नहीं नहीं, कैसी तकलीफ आप यहां आराम से सोई, जो खाना है वो खाए यहां सब कुछ मिलेगा हमारी सेवा में कोई लालच नहीं है भाई मर्दाना का दिमाग फिर गुरूजी को याद करने लगा जब मैंने गुरूजी को छोड़ा था तो उन्होंने कहा था अपना विवेक मत खोना उन्होंने ऐसा क्यों कहा था मैं तो यहां सिर्फ भोजें ढूनने आया था ऐसा उन्होंने क्या देखा जो मुझे उन्होंने विवेक में रहने को कहा शायद उन्होंने ऐसा इसलिए कहा होगा क्योंकि यहां के लोग जादू वैतांत्री करम कांडों में विश्वास करते हैं गुरू जी तो भूत काल, वर्तमान, भविश्य सभी देख सकते हैं वो तो इश्वर का रूप है अरे रूप नहीं वै तो इश्वर ही है वो मेरा इंकजार कर रहे होंगे मैं उनका कैसा शिश्वर हूँ जो उनको भूखा प्यासा छोड़ कर भोजन करने के पशाच अराम से सोने की सोच रहा हूँ हम तुमें प्यार करते हैं तुम क्यों रो रहे हो मेरे गुरू मेरे इश्वर है मेरा धरम कहता है पहले उन्हें भोजन करना चाहिए था और फिर मुझे पता नहीं आज ऐसा क्या हुआ हूँ जो उनको भूखा प्यासा छोड़ कर भोजन करने के पशाच अराम से सोने की सोच रहा हूँ बस इतनी सी बात आप हमारे अतिती सदकार पर शक कर रही है आपको भोजन देने से पहले हम आपके गुरू को भोजन भेच चुके है यह सुनते ही भाई मर्दाना को शांती मिली परंतु भाई मर्दाना का दिमाग कभी कुछ सोच रहा था तो कभी कुछ तभी वहाँ एक बहुत सुन्दर इस्त्री आई